Hello Friends, Cash and Bank Transaction इस अध्याई में देखते हैं Cash और Bank के बीच के ट्रांजेक्शन की इंट्री किस परकार से होती है Tally 57, 26,2012 Mr. Roy Deposited Cash of Rs. 40,000 to ICICI Bank Mr. Roy क्या करते हैं, कंपनी में जो पैसा आया है, उस पैसे में से 40,000 रुपया ICICI Bank में ले आ करके जमा करने है तो इस तरह की जो इंट्री होती है, कि कंपनी में अपना ही पैसा को एक एकांट से दूसरे एकांट में ट्रांजेक्शन हो रहा है Cash से Bank में ट्रांजेक्शन हो रहा है, तो Cash और Bank के बीच का जो ट्रांजेक्शन होता है कंपनी के प्रोप्राइटर के द्वारा तो उसके इंट्री Contra Voucher में होती है आईए इसे इंट्री करते हैं ट्रांजेक्सल के अकांटिंग Vouchers में आए तो देखिए यहाँ पर अभी हमारे को Receipt Voucher खुला हुआ है Contra Voucher खुलने के लिए कीबोड से F4 बटन दावेंगे नहीं तो इस वर्टिकल वार में F4 Contra पर क्लिक करेंगे F4 Contra पर क्लिक करते हैं F4 Contra पर क्लिक करते ही Contra Voucher हमारा खुल जाता है अब यहाँ पर हम लोग सबसे पहले डेट चेंज करेंगे तो कीबोड से F2 बटन दावते हैं 20-6-2012 इंटरबडन प्रेस की है डेट हमारे को गया 20-6-2012 तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि Contra में Credit की Entry होती है तो Credit कौन हो रहा है जो Amount जिस Leisure में Amount खट रहा है तो किस Leisure में Amount घट रहा है Cash Leisure में Amount घट रहा है क्योंकि Cash से पैसा निकल रहा है कहां से निकल रहा है? Cash से तो हमारे को Credit हो गया Cash C बटन दा में List of Leisure Accounts खुल गया और सबसे Cash सेलेक्ट हो गया Intermittal प्रेस की है Cash Credit क्रेडिट क्लिक रहा है कितना से 40,000 से काई दहाई, सैकड़ा, बजाद, 10,000 40,000 रुपया Cash निकल गया डेविट कौन होगा? Pretty Cash? No, Bank में पैसा यह जमा हो रहा है तो ICICI Bank Select कर लेते है I click किये ICICI Bank का अब क्या होगा? ICICI Bank के Leisure में पैसा बढ़ जाएगा ICICI Bank में हमारा पैसा बढ़ जाएगा क्योंकि Cash पैसा मैंने ले जाकर ICICI Bank में डेविट किया तो ICICI Bank क्या हो गया? डेविट हो या जिस Leisure में Amount बढ़ता है वो Leisure में क्या होता है? डेविट होता है Intermittent प्रेस किये Narration में चाहेंगे तो narration दिख सकते हैं या हम छोड़ देते हैं Intermittent Accept Yes इस परकार से हमने देखा कि Company के Proprietor के द्वारा यदि Cash पैसा Bank में तालना है तो उसके Entry Contra Voucher में होती है या Bank से पैसा कैसी Company का मालिक निकालता है Daily Use को देखने के लिए तो उसके भी Entry Contra Voucher में होगी